आज राजस्थान ही जीतेगी क्योंकि बहुत अच्छे फॉर्म में खेल रही है।
और
नहीं, इसमें कहता क्या है, जो इसमें जो जीतेगा ना तो वो फाइनल में जाएगा, वो पता है।
आज राजस्थान को जीतना चाहिए मैम।
अगर आज संजू सैमसंग पिच पर उतरते हैं तो क्या कुछ प्लानिंग देखने को मिल सकती है?
प्लानिंग यही देखने को मिल सकते हैं, आज स्पिनर दो के जगह पे आज तीन खेलेंगे।
बिल्कुल मारेगी, राजस्थान हमेशा बाजी मारती है और आज भी मारेगी। वो कहते हैं ना कि शेर जब दो कदम पीछे होता है तो झपट्टा मारने के लिए होता है, तो ऐसा ही एग्जाम्पल इसका भी है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The News15 और मैं हूं आपके साथ प्रियंका रॉय। हार की हैट्रिक लगा चुकी राजस्थान की टीम आज ईडन गार्डन में कोलकाता नाइट राइडर्स को टक्कर देने के लिए उतरेगी। ये मैच काफ़ी रोमांचक होगा जो शाम साढ़े सात बजे देखा जाएगा। अगर पॉइंट्स टेबल की बात करें तो राजस्थान पाँचवें नंबर पर है, वहीं कोलकाता छठे नंबर पर है। कौन जीतेगा कौन नहीं और आज फैंस किस टीम को सपोर्ट करेंगे ये जानने के लिए हम पहुंच गए हैं इंडिया गेट पर, जहां फैंस से उनकी राय जानेंगे कि उनके अनुसार आज कौन सी टीम बाजी मारेगी। तो बने रहिए The News15 के साथ। आज आईपीएल का मैच है राजस्थान रॉयल्स और कोलकाता के बीच, क्या लग रहा है आज किसे सपोर्ट कर रहे हैं, कौन जीतेगा?
मैं तो राजस्थान की तरफ से हूँ जी।
राजस्थान की तरफ से।
हाँ जी।
अगर पॉइंट्स टेबल की बात करें तो राजस्थान अब तक पाँचवें नंबर पर है और कोलकाता छठे नंबर पर है। आज क्या लग रहा है, क्योंकि राजस्थान स्टार्टिंग में अगर देखें तो उनको काफ़ी अच्छा प्रदर्शन देखा देखा जा रहा था, लेकिन जिस तरीके से वो लगातार मैच हार रही है तो लगता है आज राजस्थान बाजी मार पाएगी?
बिल्कुल मारेगी, राजस्थान हमेशा बाजी मारती है और आज भी मारेगी। वो कहते हैं ना कि शेर जब दो कदम पीछे होता है तो झपट्टा मारने के लिए होता है, तो ऐसा ही एग्जाम्पल इसका भी है। आज राजस्थान ही जीतेगा।
अच्छा, राजस्थान में अगर बात करें जो संदीप शर्मा है वो काफ़ी अच्छे साबित हुए हैं, तो आज क्या लग रहा है, आज के मैच में चलेंगे?
आज भी मारेंगे, शतक मारेंगे जी।
शतक मारेंगे।
हाँ जी।
आज राजस्थान को जीतना चाहिए मैम।
राजस्थान को जीतना चाहिए।
जी, राजस्थान मैम राजस्थान को जीतना चाहिए, बहुत अच्छे खेल रहे हैं, उनके पास अच्छी टीम है और बॉलर भी हैं, बैट्समैन भी हैं, तो उनको जीतना चाहिए मैम।
क्यों राजस्थान को जीतना चाहिए? अच्छा, आज का जो मैच है वो प्लेऑफ में शामिल होने के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट मा, माना जा रहा है कि हारने वाली टीम को खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, तो ऐसे में कोलकाता भी जो है काफ़ी ट्रैक पर लौट सकती है और कह सकते हैं कि टक्कर दे सकती है। कोलकाता में भी काफ़ी अच्छे प्लेयर्स हैं, तो लगता है ऐसे में राजस्थान जीत पाएगी?
नहीं मैम, राजस्थान बिल्कुल जीत पाएगी, राजस्थान बहुत अच्छी टीम है।
बहुत अच्छी टीम है।
जी।
टॉप सेवन तक राजस्थान के बैट्समैन है मैम, टॉप सेवन तक उसका बैट्समैन है राजस्थान का। और इनका जो ओपनर है जो वेंकटेश अय्यर के किस डाउन पे भेज रहे हैं वो पता नहीं चल पा रहा है। नीतीश राणा सेकेंड डाउन पे आ रहा है, कभी फर्स्ट डाउन पे आ जा रहे हैं। उनका ओपनर जॉनसन रॉय है, वो किस डाउन पे आ रहा है वो भी पता नहीं चल रहा। अरुण चक्रवर्ती के लास्ट में ओवर लास्ट ओवर भेज रहे हैं, जो शुरू में स्टार्टअप पावर प्ले में भेजना चाहिए वो भी नहीं भेज रहा, वो भी नहीं भेज रहा है। धोल उसके बाद में वेंकटेश अय्यर से एक भी ओवर नहीं फेंकवाया गया, जो कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था उसमें भी बॉलिंग कराए थे वो, तो उसमें भी बैटिंग बॉलिंग ले रखे हैं। और ये यहाँ पे अश्विन बॉलिंग बैटिंग दोनों कर रहे हैं।
रिंकू सिंह भी काफ़ी अच्छा चल रहे हैं।
रिंकू सिंह काफ़ी अच्छे चल रहे हैं, लेकिन वो है कि उनको टाइमिंग नहीं मिल पा रहा है, लेकिन अटैक बहुत अच्छे कर रहे हैं, तो उनसे यही फ़ायदा है कि लेकिन हमें उनसे अच्छा जॉनसन रॉय पर ध्यान देना होगा। वेंकटेश अय्यर उनसे ज़्यादा लंबे शॉट खेलते हैं तो उनको खिलाना होगा।
लेकिन जिस तरीके से अगर लास्ट मैच की बात करें तो पंजाब किंग्स को हरा दिया था कोलकाता की टीम ने, इस पर क्या कहें?
जी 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 उसमें यही बॉलर अर्शदीप सिंह नहीं चल पाए थे और यर्कर यर्कर मारने पे उन्हें चौका मार दिया था लास्ट बॉल पे रिंकू सिंह ने। तो रिंकू सिंह के भी क्रेडिट जाता है क्योंकि वो बहुत अच्छे अभी लय में है, फॉर्म में भी है, लेकिन जीत के ज़्यादातर वो राजस्थान पे है क्योंकि उनका अभी सारे बैट्समैन फॉर्म में है। संजू सैमसन हो गया, जोस बटलर हो गया, सेकेंड डाउन पे जायसवाल भी हो गए, और उसके बाद इधर से आंद्रे रासेल है, सुनील नारायण किसी भी मैच में किसी भी मैच में सुनील नारायण अभी नहीं चले हैं।
यशस्वी जायसवाल, आंद्रे, संदीप शर्मा काफ़ी अच्छे महंगे साबित हो रहे हैं, लग रहा है आज भी महंगे साबित हो पाएंगे।
हाँ, महंगे साबित होंगे। इससे अच्छा तो अभी अश्विन सही चल रहे हैं, अश्विन चहल दोनों सही गेंदबाज है। संदीप शर्मा थोड़ी महंगी आ रहे हैं, लेकिन वो विषम परिस्थिति में वही अच्छे बॉलर हैं और अब विकेट टेकर बॉलर हैं, वो आज ना कल तो चल ही जाएंगे।
अगर आज संजू सैमसंग पिच पर उतरते हैं तो क्या कुछ प्लानिंग ले लग रहा है, आज प्लानिंग देखने को मिल सकती है?
प्लानिंग यही देखने को मिल सकते हैं, आज स्पिनर दो के जगह पे आज तीन खेलेंगे। हाँ, अगर ईडन गार्डन का जिस तरह से अनुमानित पिच है वो तीन स्पिनर के साथ उतरेंगे।
अच्छा, पावर प्ले की बात करें तो पावर प्ले के रोमांस को किस तरीके से देख रहे हैं, देखते हैं?
पावर प्ले के हम तो अटैक के ही लेवल से देखते हैं क्योंकि अटैक हो और पावर प्ले में सत्तर से साठ स्कोर होना चाहिए अनुमानित कम से कम, तो जिससे हमें दो सौ स्कोर कर सकते हैं, चेज भी कर सकते हैं और दो सौ स्कोर हम लगा भी टारगेट भी कर सकते हैं।
कोलकाता की बात करें, कोलकाता में काफ़ी सारे अच्छे बॉलर हैं, बैट्समैन हैं, तो ऐसे में लगता है क्योंकि दोनों मैच अब तक पाँच पाँच जीत पाई है, तो कहीं ना कहीं कोलकाता भी ट्रैक पर लौट सकती है।
मैम, अगर कोलकाता ट्रैक पर तब लौटेगी जब राजस्थान पहले बैटिंग कर लेगी। अगर पहले कोलकाता बैटिंग करती है तो राजस्थान कोई ऐसा मैच नहीं है जो टारगेट को पीछा करते हुए हार हारती नहीं है। और टारगेट अगर अगर कोलकाता पहले बैटिंग करती है तो राजस्थान टारगेट चेज कर देती है। ये भी टारगेट दोनों टीम तो सेम ही है, लेकिन
लेकिन जिस तरीके से कहते हैं भैया आईपीएल है, कुछ भी हो सकता है।
हाँ, कुछ भी हो सकता है, लेकिन हर मैच में तो नहीं हो सकता ना। हर मैच में थोड़ी है रिंकू सिंह आके पंद्रह गेंद में तीस रन मार के चले जाएंगे। हर मैच में तो ऐसा नहीं हो सकता है। हर एक मैच में वो हिटमायर भी नहीं चल सकता है। जॉनसन रॉय हर मैच में अर्धशतक भी नहीं लगा सकते हैं। तो उनका जो है ओपनर ओपनर पे डाउट है। कोलकाता का ओपनर चल गया तो ठीक है, नहीं तो राजस्थान तो हमारा फेवरेट।
कोलकाता में क्या लग रहा है आज कौन सा प्लेयर महंगे साबित होंगे?
कोलकाता में तो आज सबसे महंगे अगर होंगे तो ये होंगे, सुनील नारायण होंगे, हाँ वो अभी फॉर्म में नहीं है, विकेट भी नहीं ले रहे हैं, ना रन बना रहे हैं।
हम्म।
तो उनके जगह पे और दो तीन स्पिनर है हमारे इंडिया को, उनको भी ले सकते हैं।
आज राजस्थान और कोलकाता का मैच होने वाला है, कौन सी टीम लग रहा है बाजी मारेगी?
मुझे लगता है राजस्थान जीत जाएगी।
राजस्थान राजस्थान क्यों? क्योंकि अगर लास्ट मैच की बात करें, जिस तरीके से स्टार्टिंग में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था, फिर लगातार जिस तरीके से मैच हार रही है।
लेकिन अब अब आगे बढ़ेगी मुझे ऐसा लगता है।
ऐसे क्यों? क्योंकि
नहीं आ, ऐसा लगता है कि आगे बढ़ेगी।
हाँ
बॉलर अच्छा काम करेंगे इसमें इस बार।
अच्छा काम करेंगे। संदीप शर्मा की अगर बात करें, काफ़ी अच्छे साबित हो रहे हैं राजस्थान की टीम में, काफ़ी अच्छा जिस तरीके से उन्होंने 95 का वो किया, और क्या लग रहा है आज चलेंगे वो?
संदीप शर्मा तो चले गए लेकिन आ, मुझे लगता है कि राजस्थान के ओपनिंग बैट्समैन हैं वो ज़्यादा चलेंगे।
अच्छा, अगर कोलकाता की टीम की बात करें, कई सारे अच्छे प्लेयर्स हैं,
हाँ कलकत्ता में अच्छे प्लेयर है।
क्या लग रहा है, क्या आज कुछ प्लानिंग होने वाली है, कौन सा प्लेयर आज बाजी चल सकता है?
कलकत्ता में तो बॉलर सुनील नारायण और उमेश यादव वरुण वरुण चक्रवर्ती भी चल सकता है उमेश यादव भी चल सकता है लेकिन मुझे लगता है कि शॉन बोल्ट बोल्ट तो वो राजस्थान में है ना तो राजस्थान में वो ओपनिंग पार्टनरशिप तोड़ने में वो सक्षम है।
सुनील नारायण, वरुण वरुण चक्रवर्ती, हाँ, बॉल, अच्छा हाँ, सक्षम है। जिस तरीके से अगर संजू सैमसन की कप्तानी की बात करें, कहीं ना कहीं कुछ कमी रही होगी, जब भी क्या कमी लग रही है?
कमी रही कमी कमी रही है कप्तानी में संजू सैमसन की कमी रही है लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि आज की मैच में वो बाजी मारेंगे।
बाजी मारेंगे, इतना कॉन्फिडेंस क्यों है?
कौन नहीं ऐसा लग रहा है मुझे ऐसा लग रहा है।
ऐसा लग रहा है। कोलकाता भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में दिख रही है।
कलकत्ता हाँ वो तो अच्छी अच्छी खेल रही है कलकत्ता भी अगले मैच में आंद्रे रसल ने बहुत बढ़िया खेला बहुत बढ़िया खेला लेकिन मुझे आज ऐसा लग रहा है कि आज राजस्थान बाजी मारेगी।
रसेल ने, हाँ, राजस्थान के आप फैन लग रहे हैं, बटलर हैं, यशस्वी जायसवाल है, क्या लग रहा है आज क्या होगा?
नहीं मैं तो मैं तो गुजरात मुझे ऐसा लग रहा है कि बटलर अभी तक नहीं चले लेकिन आज की मैच में जायसवाल चले या ना चले बटलर ज़रूर चलेंगे।
नहीं चले बटलर अभी तक नहीं चले, लेकिन आज के मैच में चलेंगे।
चलेंगे चलेंगे ऐसा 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 लग रहा है मुझे कि बटलर चलेंगे।
क्यों लग रहा है ऐसा? चलेंगे। अगर स्कोर की बात करें तो कितना स्कोर सामने वाली टीम को दे जो आसानी से चेज कर पाए?
One eighty to two hundred
200 तो नॉर्मल हो गया है।
हाँ तो ऐसा टू हंड्रेड वो बॉल बॉलिंग लाइन अच्छी है राजस्थान की तो टू हंड्रेड आ जाएंगे तो वो नहीं दिक्कत हो जाएंगी कलकत्ता कलकत्ता के लिए।
हाँ, दिक्कत हो जाए। आज राजस्थान और कोलकाता का मैच है, क्या लग रहा है कौन सी टीम बाजी मारेगी?
आज राजस्थान ही जीतेगी क्योंकि बहुत अच्छे फॉर्म में खेल रही है।
लेकिन अभी लास्ट के मैच की बात करें तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा और हार भी गई थी।
नहीं, फिर भी राजस्थान का फॉर्म अलग है।
कम बैक करेगी लग रहा है।
पिछले पिछले साल भी अच्छा खेली थी, फाइनल में खेली थी।
हाँ।
उस हिसाब से इस बार भी अच्छे अच्छे फॉर्म में है।
हाँ।
संजू सैमसन हुआ, आपका जो जो भी प्लेयर्स हैं, ये सब अच्छे, हाँ ये लोग सब अच्छे प्लेयर हैं।
हाँ। युजी चहल, यशस्वी जायसवाल। हाँ।
उस हिसाब से राजस्थान ही जीतेगी। कोलकाता का फॉर्म इतना अच्छा नहीं है।
कोलकाता का फॉर्म इतना अच्छा नहीं है।
नहीं।
क्यों? मतलब क्योंकि अगर कोलकाता की टीम की बात करें तो काफ़ी सारे प्लेयर्स हैं जो काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं, चल रहे हैं।
अच्छा है बट बट फॉर्म में नहीं चल रहे हैं।
फॉर्म में नहीं चल रहे हैं। कौन सा प्लेयर, किस मतलब क्या कमी लग रही है जो
सारे प्लेयर तो प्राय ऐसे ही है।
ऐसे ही है? कैसे ही है?
हम्म, काम दम नहीं है इस पर।
दम नहीं है। राजस्थान की टीम में दम लग रहा है?
हाँ।
लग रहा है आज बाजी मार जाएगी।
पक्का राजस्थान जीतेगी।
अच्छा, आज कोलकाता और राजस्थान के बीच मैच है, क्या लग रहा है कौन सी टीम जीतेगी?
वही जो आपने बताया राजस्थान।
राजस्थान।
यस।
राजस्थान पर इतना विश्वास क्यों लग रहा है?
उसके अंदर बॉलर भी सही है, बैटमैन भी सही है, अच्छे खिलाड़ी भी है इसके अंदर, इसलिए।
हाँ, लेकिन अभी लास्ट मैच की बात करें तो लगातार दो मैच हार गई है राजस्थान।
अब नहीं, इसमें कहता क्या है, जो इसमें जो जीतेगा ना तो वो फाइनल में जाएगा, वो पता है।
और हाँ, हाँ।
तो आज वही जो मुकाबला जो जीतेगा वो फाइनल में जाएगा।
राजस्थान में कौन सा प्लेयर, कई सारे अच्छे प्लेयर हैं, बट संजू सैमसंग हो गए, बटलर हो गए, यशस्वी जायसवाल हो गए।
अब नाम तो याद नहीं है मैं। बटलर। हम्म वही है। ये दो तीन है जो तीन चार खिलाड़ी जो उस पर उम्मीद है जो ले जाएगा।
और और अगर कोलकाता की बात करें तो कोलकाता में क्यों लग रहा है? क्योंकि कोलकाता में भी कई सारे अच्छे प्लेयर्स हैं जो लगातार जो है जीत की बाजी मारे बैठे हैं और काफ़ी अच्छे साबित हो रहे हैं।
हाँ सब में है। नहीं, उसमें ऐसा चक्कर क्या सबकी अपनी है, खिलाड़ी अच्छे हैं उसमें सारी चीज़ें। अब वो कह नहीं सकते हैं, अब लास्ट बॉल में छक्के लगते थे, चौके लग जाते हैं, वो हार जीत का खेल है भैया ये।
अच्छा, कोलकाता की टीम में जो वरुण चक्रवर्ती है वो काफ़ी अच्छे बॉलर साबित हो रहे हैं और काफ़ी अच्छे चल रहे हैं। आज क्या लग रहा है, आज क्या चलेंगे?
मैं तो कह नहीं सकता इसके ऊपर तो चले ना नहीं अंदाज़ा लगा नहीं सकता।
कह नहीं सकते।
खैर चलना तो चल जाएगा, ऐसी बात तो नहीं है।
अच्छा, जिस तरीके से आपने राजस्थान को कहा तो कितना स्कोर लग रहा है आज बना पाएगी?
दो सौ तो पार ही होगा।
200 से पार, 200 प्लस।
यस।
और जैसे कि माना गया है कि जो ईडन गार्डन की पिच है वो चेस करने वाली टीम जीत पाई है ज़्यादातर, तो आज क्या लग रहा है, क्या करना चाहिए? मतलब अगर राजस्थान जीती है अगर टॉस तो क्या करे?
वो तो या तो बैटिंग या बॉलिंग लेगा, कोई एक चीज़ लेगा, बैटिंग लेगा, इतना उम्मीद है।
मतलब
आज आप वो
आपके हिसाब से क्या लेना चाहिए?
बैटिंग।
बैटिंग लेना चाहिए।
यस।
और अगर ipl 2023 के फाइनल मैच की बात करें, फिनाले की बात करें तो किस टीम को जीतना, मतलब जीत के रूप में देखना चाहते हैं ट्रॉफी?
चेन्नई को।
चेन्नई चेन्नई को धोनी के फ़ैन है, मतलब आप भी धोनी के फ़ैन हैं?
फेवरेट उनका फ़ैन है क्यों? धोनी का फ़ैन हूँ मैं। यस यस उनको दब भगवान के रूप में हम मानते हैं।
भगवान के रूप में, मतलब इतनी बड़ी उपाधि।
क्यों? उनकी ये जो बॉलिंग और बैट है जो मारते हैं हेली शॉट टू शॉट वही अच्छे लगते हैं हमारे को।
वही अच्छी लगती। तो देखिए इस वक्त जो है हम इंडिया गेट पर मौजूद थे, जहां पर आपने आईपीएल के आज के मैच को लेकर फैंस की राय सुनी। तो वहीं कुछ लोगों का कहना है कि आज राजस्थान की टीम हैट्रिक मारेगी, तो वहीं कुछ लोगों का कहना है कि कोलकाता भी आज बाजी मार सकती है। लेकिन आज का मैच कौन जीतेगा ये शाम साढ़े सात बजे ही पता चलेगा। तो आज का मैच देखना ना भूलें। कैमरा पर्सन गोविंद के साथ प्रियंका रॉय, द न्यूज़ 15।